नमस्कार, My Dish My Zayka dot com में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं हरी मिर्च और कचरी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर साइड में दिए गए बेल बटन को प्रेस करें और लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। मैंने यहाँ पर ये डेढ़ सौ ग्राम हरी मिर्च ली हैं। आप छोटे या बड़े साइज की किसी भी साइज की मिर्च ले सकते हैं। और डेढ़ सौ ग्राम मैंने यहाँ पे कचरी ली हैं। तो आप देख सकते हैं कचरी कुछ इस तरह की होती है। और एक प्याज लिया है, छः सात लहसुन की कलियाँ जिन्हें मैंने छील के रख लिया है। और ये मैंने यहाँ पे दो चम्मच मसाला लिया है। मसाले में मैंने यहाँ पे ये राई और सौंफ मिक्स हैं जिन्हें मैंने हल्का सा भूनकर और दरदरा पीस के रखा है। नमक लेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, एक चौथाई चम्मच लेंगे गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई छोटा चम्मच लेंगे अजवाइन दाना, दो पिंच हींग और तीन टेबल स्पून मस्टर्ड ऑयल। सरसों का तेल हम यहाँ पे यूज करेंगे। तो सबसे पहले हम सारी चीज़ों को कट करके रख लेंगे। तो सबसे पहले हरी मिर्च के अंदर जो बीज होते हैं उन्हें निकालने के लिए हमें पीछे वाले पार्ट को ऐसे हटा देना चाहिए। ऐसे अगर हम पीछे वाले पार्ट को हटा देते हैं तो जो बीज हैं वो आसानी से निकल जाते हैं। और ऐसे क्रॉस में हम इसे कट कर लेंगे। अगर आप बड़े साइज की मिर्च यूज करते हैं तो आप ऐसे कट कर लीजिए, अदरवाइज आप छोटे साइज की हरी मिर्च यूज करते हैं तो आप इसे बीच में से दो पीस कर सकते हैं। मैंने मिर्चों को काट के रख लिया है। अब कचरी कट करेंगे तो कचरी के पीछे वाले पार्ट को हटाकर ऐसे छील लेंगे। आप चाहे तो पिलर्स की मदद से भी इसे बहुत ही आसानी से छील सकते हैं। तो ऐसे इसे छील लें और याद रखिए कि जब भी कचरी को आप कट करें तो इसे थोड़ा सा एक बार टेस्ट ज़रूर कर लें, क्योंकि कई बार क्या होता है कचरी कई बार कड़वी होती है जिससे पूरी सब्जी का स्वाद है वो ख़राब हो जाता है। ऐसे बीच में से हम इसे कट कर लेंगे। आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग इसे कट कर सकते हैं। तो मैंने कचरियों को कट करके रख लिया। अब हम प्याज को कट करेंगे। तो प्याज को हम लंबे स्लाइस में कट कर लेंगे। अब हम पैन को गैस पे रखेंगे और गैस को ऑन करके इसके अंदर डाल देंगे तेल। मैंने यहाँ पे सरसों का तेल यूज किया है, आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज कर लें। अब तेल गर्म हो गया है तो हम इसमें डाल देंगे अजवाइन। इस प्रोसेस को आप थोड़ा जल्दी जल्दी करें। हींग डाल देंगे क्योंकि जो अजवाइन है उसे भुनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। प्याज डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। प्याज का हल्का सा कलर चेंज होने देंगे। आप देख सकते हैं प्याज का हल्का सा कलर चेंज होने लग गया है। अब हम इसमें क्या करेंगे, लहसुन डालेंगे। तो ये मैंने लहसुन को दरदरा सा कूट के और इसमें यूज किया है। आप चाहे तो बारीक चॉप करके भी लहसुन को डाल सकते हैं। और जैसे ही लहसुन को मिक्स करने के बाद हल्का सा भुनने लगेगा, जैसे ही लहसुन का हल्का सा कच्चापन दूर होगा, हम इसमें कचरी डाल देंगे। तो मैंने कटी हुई जो kachari होती है इन्हें मैंने डाल दिया है और इसे हल्का सा मिक्स करेंगे और फिर इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर। तो हल्दी पाउडर को मिक्स कर दें अच्छी तरह से और फिर इसे दो से तीन मिनट के लिए हम पकने देंगे। दो मिनट बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। तो मैंने इसमें डाल दिया धनिया पाउडर और जो मिक्स मसाला हमने यहाँ पे लिया था राई और सौंफ वगैरह। इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे एक से डेढ़ मिनट तक फ्राई होने देंगे। तो डेढ़ मिनट बाद अब हम इसमें डाल देंगे कटी हुई हरी मिर्च और इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अच्छी तरह से इसे मिला दें। मैंने यहाँ पे जो इसमें मसाले यूज किए हैं वो वाकई में इस सब्ज़ी को बहुत ही अच्छा टेस्ट देते हैं। नमक डाल दें और इसे मिक्स कर दें अच्छी तरह से। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा इसमें डाल सकते हैं। अब हम इसे कवर कर देंगे और तीन मिनट के लिए पकने देंगे। गैस का फ्लेम हम लो रख देंगे क्योंकि हमें इसे लो फ्लेम पे ही पकाना है। तो तीन मिनट बाद ढक्कन हटाएंगे और चेक कर लेंगे और फिर से हम इसे कवर करके दो मिनट के लिए और पकाएंगे। तो दो मिनट बाद फिर से ढक्कन हटाया और अब हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला और अच्छी तरह से इसे मिला देंगे। आप देख सकते हैं सब्जी का कलर पूरी तरह से चेंज हो गया है और ये दिखने में भी लग रहा है कि सब्जी पूरी तरह से बनके रेडी हो चुकी है। तो हमने इसमें गरम मसाला डाला है, इसलिए फिर से एक मिनट के लिए ढक्कन लगाकर पकाएंगे। एक मिनट बाद हम इसे मिक्स करेंगे अच्छी तरह से और ये हमारी सब्जी बनके रेडी है। अब हम इसे एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। अगर आप कहीं सफ़र में जा रहे हैं तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। आप इसे पराठे पूड़ी के साथ पैक करके ले जा सकते हैं। ये सब्जी दो से तीन दिन तक ख़राब भी नहीं होती है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर साइड में दिए गए बेल बटन को प्रेस करें और लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। धन्यवाद।